आपने सुना होगा कि हम अपने ध्वजारोहण, it's mean hoisting of flag, मुख्यतः दो जगह पर करते हैं। 15 अगस्त जिसे हम स्वतंत्रता दिवस और independencedayके रूप में सेलिब्रेट करते हैं, ये हम लाल किले पर ध्वजारोहण करते हैं, झंडा फहराते हैं। और जबकि 26 of January Republic Day, it's mean गणतंत्र दिवस के दिन ध्वजारोहण India गेट के पास होता है, या यूँ कहूँ प्रेसिडेंशियल हाउस के पास होता है। आखिर ऐसा क्यों होता है कि जब हम 15 अगस्त की बात करते हैं, जब हम 15 अगस्त की बात करते हैं तो यहां पर ध्वजारोहण आजादी के इस पवित्र दिन लाल किले पर, लाल किले पर, it's mean Red Fort, यहां पर होइस्टिंग ऑफ फ्लैग करते हैं, ध्वजारोहण करते हैं। जबकि 26 जनवरी के दिन, इट्स मीन गणतंत्र दिवस और रिपब्लिक डे के दिन हम ध्वजारोहण India गेट के पास करते हैं। आखिर ऐसा क्यों है? क्या सच्चाई है इस चीज की और क्या कारण है कि 26 जनवरी India गेट या राष्ट्रपति भवन का छत्राधिकार और 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस वहाँ पर लाल किला? तो इसका सबसे बड़ा कारण है दो ऐसी ऐतिहासिक चीजें जो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम 15 अगस्त की बात करें तो 15 अगस्त को हमारे देश में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आपको याद होगा 1857 का विद्रोह, 1857 का विद्रोह, जिसे भारत की आजादी के लिए लड़ी जाने वाली पहली लड़ाई, the first war of independence कहा जाता है। तो इस आजादी की लड़ाई में जो भारतीय दल के नेता थे, जिनका नाम बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह जफर था, जो 1857 की क्रांति में भारतीय दल के नेता थे, उनका जो निवास स्थान था, उनका जो क्षेत्र था जहाँ वो रहते थे, उस जगह का नाम था लाल किला। लाल किला, it's mean Red Fort. इसलिए हमने प्रतीकात्मक रूप में, सिंबॉलिक वे में Red Fort को भारत की आजादी का प्रतीक चिन्ह चुना और इसे इंगित किया कि हर वर्ष 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में हम अपना ध्वजारोहण लाल किले पर करेंगे। वहीं दूसरी ओर जब बात आती है 26 जनवरी की, अर्थात गणतंत्र दिवस और रिपब्लिक डे की, रिपब्लिक डे की, आपको याद होगा हमारे संविधान के प्रस्तावना में एक शब्द लिखा हुआ है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। तो उसमें रिपब्लिक का अर्थ क्या है, क्या इंडिकेट करता है वो रिपब्लिक, और वो रिपब्लिक इस रिपब्लिक से कैसे समानता रखता है। तो रिपब्लिक का अर्थ है जो देश का सर्वोच्च व्यक्ति है अर्थात राष्ट्रपति है, उसकी नियुक्ति प्रक्रिया भी चुनाव के माध्यम से होगी। It's mean the head of the nation also elected by a election process. That's why the word is a, the combined word is a democratic republic. It's mean, what is the meaning of democratic? What is the meaning of democracy? An elected government. And what is the combination of democratic republic? The head of the nation is also elected via election process. अब यहां पर राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जिसे आम जनता चुनेगी, जिसे जनप्रतिनिधि चुनेंगे। It's mean a head of the state is also elected via election process. लेकिन जब राष्ट्र के प्रमुख अर्थात राष्ट्रपति भी चुनाव प्रक्रिया के माध्यम से चुन करके आते हैं तो उसका जो सिंबॉलिक एरिया है राष्ट्रपति भवन, जहां सब सीधे उतरेंगे तो देखेंगे एक सीधा पथ, सीधा रास्ता अर्थात कर्तव्य पथ आपको India गेट की ओर जाता हुआ दिखेगा। वो मार्ग है India गेट जो कि हमारी आजादी का प्रतीक चिन्ह है और वो हमारे संसद भवन को जोड़ता हुआ सा दिखता है। इसलिए प्रतीकात्मक रूप में, सिंबॉलिक रूप से हमने राष्ट्रपति भवन के क्षेत्राधिकार को, राष्ट्रपति भवन के क्षेत्र या यूं कहें India गेट को एक सिंबॉलिक रूप से, एक प्रतीकात्मक रूप से हमारे आजाद भारत के एक राष्ट्रपति के रूप में जो वो क्षेत्र है, राष्ट्रपति भवन का क्षेत्र है, हमने उसे प्रतीकात्मक रूप में चयन किया है, चुना है। इसीलिए 26 जनवरी अर्थात रिपब्लिक डे के दिन हम ध्वजारोहण India गेट के क्षेत्राधिकार अर्थात India गेट के पास करते हैं, जो एक प्रतीकात्मक है। यह वीडियो आपके लिए इसलिए बनाया गया था ताकि आपको यह पता चले कि आखिर जो ध्वजारोहण 15 अगस्त का है, ध्वजारोहण जो 26 जनवरी का है, इन दोनों में वो स्थान क्यों इंपॉर्टेंट है, उसकी महत्ता क्या है। तो आज आपको पता चला होगा 15 अगस्त पर लाल किला क्यों और 26 जनवरी पर India गेट ही क्यों। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए St Peter's Law Academy के साथ जुड़े रहें और हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग और वीडियो आपके साथ साझा करते रहेंगे। तब तक के लिए जुड़े रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।